So hey guys, welcome back to my YouTube channels. And जैसा कि आप सभी को पता है, न्यू एडमिशन्स का दौर है, न्यू एडमिशन्स का समय है और न्यू एडमिशन्स के जो है लगातार Merit लिस्ट आ रही है हर कॉलेज की। हम बात करने वाले हैं dsb campus kumaun university Nainital के बी फार्मा के फर्स्ट Merit लिस्ट के बारे में। आप लोगों के भी काफ़ी क्वारीज आ रही थी, काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं, तो यहाँ पे अब क्योंकि ये इसमें मैं आपको सारी जानकारी जो है इस वीडियो में देने वाला हूँ, सारी इन्फॉर्मेशन जो है मैं आपको इस वीडियो में दूंगा कि जो भी है, जो भी चीज़ें हैं बी फार्मा के एडमिशन्स को लेकर, जो भी फॉर्मेलिटीज़ है, जो भी अपडेट है, नोटिफिकेशन है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर आप बी फार्मा में एडमिशन्स ले रहे हैं, चाहे वो लेटर एंट्री में एडमिशन्स ले रहे हैं या फिर जो है आपके फर्स्ट ईयर में एडमिशन्स ले रहे हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें, बी फार्मा की आपकी जो है जो Merit लिस्ट आई थी और जो फर्स्ट Merit लिस्ट आई थी वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन या काउंसलिंग के लिए, जिसमें कि काउंसलिंग या डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन तेरह जून को होना है। देखिए यहाँ पे जितने कैंडिडेट के नाम है इन सभी को यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स या वेरिफिकेशन या काउंसलिंग के लिए जाना है। जितने कैंडिडेट के नाम यहाँ पे टोटल देखो एक सौ अठहत्तर, वन सेवेंटी एट स्टूडेंट्स हैं, इनका नाम है। वन सेवेंटी एट स्टूडेंट्स को यहाँ पे जाना है। जहाँ पे अवेटेड लिखा है, अवेटेड लिखा है, अपियरिंग लिखा है, इनका रिजल्ट जो है किसी का अभी आया नहीं है और जो अपियरिंग है उन्होंने अपियरिंग डाला होगा। तो एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब भी आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जा रहे हैं आपको प्रॉपर अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट हैं, आपके पास में ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं है, तो वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको टाइम तो दिया जाएगा, वक्त दिया जाएगा, उस वक्त के दौरान आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। अगर नहीं करते हैं तो आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। अब ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जो काउंसलिंग के लिए नोटिस है कि भाई कैसे आपको काउंसलिंग करनी है, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, जिनका Merit लिस्ट में नाम है उनको थर्सडे तेरह जून, तेरह जून को थर्सडे पड़ रहा है। थर्सडे के दिन साढ़े नौ बजे से बारह बजे के बीच में department of pharmaceutical science Kumaun university block road Bhimtal. तो आपको करना है क्या है, आपको नैनीताल नहीं जाना है, dsb campus आपका नैनीताल में है। आपको जो बी फार्मा का जो कैंपस है इनका भीमताल में है, भीमताल में आपको जाना है। ठीक है, भीमताल में आपको जो कुमाऊं यूनिवर्सिटी का फार्मास्यूटिकल साइंस का डिपार्टमेंट है उसमें जाना है। और यहाँ पे आपको तेरह जून को पहुँचना है। तो कोई भी कैंडिडेट अगर देखो कोई भी जा रहा है तो आपको टाइम से चले जाना है ताकि आपका टाइम से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो जाए। ऐसा नहीं कि आप जो है बारह बजे के बाद जा रहे हैं, तो बारह बजे के बाद अगर आप जाते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हो पाएंगे। देखो अब यहाँ पे जितने कैंडिडेट जितने स्टूडेंट्स का नाम इस लिस्ट में आया था उनको यहाँ पे इन्होंने एक मेल भी किया है, सेपरेटली इनको एक मेल भी किया है और उस मेल लिस्ट में इन्होंने स्टूडेंट्स को ये बताया है कि जब आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आ रहे हो तो आपको कितने डॉक्यूमेंट्स, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में लाने हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं, फोटो कॉपीज़ भी आपको ले जानी है सेल्फ अटेस्टेड, ठीक है। तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। फ़ीस के बारे में भी वहाँ पे आपको क्लियर ही उन्होंने रखा होगा कि ईमेल आप अपना चेक कर लेना। जितने भी स्टूडेंट्स ने जो है यहाँ पे जो है आ, वो किया है एडमिशन्स के लिए Merit लिस्ट में नाम आया होगा, उनको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे भेजे होंगे, ठीक है। अब ये तो खैर आपका ये जो है पिछले साल का है, जैसे कि पिछले साल में देखो आप डॉक्यूमेंट्स एक बार मैं मेल के माध्यम से आपको दिए होंगे, एक बार मैं ऐसे भी बता देता हूँ। देखो एक तो यहाँ पे आ, सारी ओरिजिनल मार्कशीट आपको ले जानी है, साथ में उनकी फ़ोटो कॉपी भी आपको ले जानी होती है, ठीक है। आपका अगर आपने वेटेज का कोई क्लेम किया है तो वो आपको ले जाना है, टीसी या character certificate, migration certificate original आपको ले जाने होते हैं। अगर कोई गैप है आपका, एक साल का दो साल का गैप है तो गैप का सर्टिफिकेट एफिडेविट बना के ले जाना होता है। आपको पाँच पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आपको ले जानी होती है। एक मेडिकल सर्टिफिकेट भी आपको ले जाना होता है। मेडिकल सर्टिफिकेट की अभी आपको ज़रूरत नहीं है, जब आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे, एडमिशन्स आपका कंफर्म हो जाएंगे, तब मेडिकल सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। गैप सर्टिफिकेट भी आपको अभी नहीं ले जाना है। गैप सर्टिफिकेट भी अगर आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा तो आप गैप सर्टिफिकेट लेके चले जाना, ठीक है। पहले आपके जो है अदर डॉक्यूमेंट जो है वेरीफाइड हो जाएं। ये जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स है, एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स जैसे गैप पीरियड का डॉक्यूमेंट्स हो गया, एफिडेविट या फिर जो है मेडिकल ऑफिसर के द्वारा जो मेडिकल सर्टिफिकेट हो गया, ये एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स है। ये डॉक्यूमेंट्स आपको पहले आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है ट्वेल्थ टेंथ के और मार्कशीट वगैरह जो भी हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कैटेगरी सर्टिफिकेट, ये आपको ओरिजिनल वेरीफाई करने होंगे। Income certificate, income certificate T F W candidate के लिए चाहिए होता है। टी एफ डब्ल्यू कैंडिडेट के लिए मैं आपको बता दूंगा, इसमें कुछ सीटें फ्री होती है, फ्री में इनकी स्टडी होती है, इसके लिए मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से इसमें अप्लाई करना है आपको, ठीक है। बाकी आधार कॉपी, आधार कार्ड की ओरिजिनल कॉपी और एक फ़ोटो कॉपी। अब देखो यहाँ पे देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे जो फीस है, यहाँ पे जो फीस है वो फीस आपकी कितनी है। पिछले साल जो फीस थी वो थी seventy four thousand two hundred ninety एक साल की है। तो आप यानी कि एक सेमेस्टर की अगर आप लगा देंगे तो इसका हाफ कर दो तो वो आपकी कितनी पड़ी है, एक देखो छत्तीस दूना बहत्तर, सैंतीस दूना दो सत्तर चौदह दो तीन, तो वो साढ़े छत्तीस हज़ार के आसपास आपकी फ़ीस पड़ेगी एक सेमेस्टर की, ठीक है। छत्तीस हज़ार, साढ़े छत्तीस हज़ार, थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास जो है आपकी फ़ीस यहाँ पे एक एक सेमेस्टर की पड़ रही है और पूरे एक साल की चौहत्तर हज़ार दो सौ नब्बे आपकी फ़ीस पड़ रही है, ठीक है। तो ये फ़ीस है आपकी। अब एक बार मैं वो टी एफ डब्ल्यू वाला और लेटर एंट्री वालों के लिए भी अपडेट दे देता हूँ।
अब देखो जो लेटर एंट्री में एडमिशन्स ले रहे हैं उनको देखो यहाँ पे, उनको जो उन्होंने जो फार्मेसी का कोर्स कर रखा है डिप्लोमा का, उसको फर्स्ट फर्स्ट ईयर एवं सेकंड साल, पहले साल के और सेकंड साल की जो मार्कशीट है उनको ईमेल कर देना है ऑफिस कडपास at the rate Gmail dot com पर पंद्रह छः दो हज़ार पंद्रह जून तक इनको अपने डॉक्यूमेंट्स भेज देने हैं। जो लेटर एंट्री में जिन्होंने यहाँ पे अप्लाई किया था, आवेदन किया है, तो वे स्टूडेंट जो है यहाँ पे वे अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं first year second year pharmacy के, वे पंद्रह जून तक इस ईमेल आईडी पे भेज देंगे office Kadappas at the rate Gmail dot com पे, ठीक है। तो लेटर एंट्री वालों की Merit लिस्ट अभी आई नहीं है, अलग से इसकी Merit लिस्ट यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। अब ये टी एफ डब्ल्यू वाला भी देख लो, ठीक है। T F W tuition fee waiver जो होता है ये कैटेगरी है, तो इसमें देखो, इसमें तो इन्होंने लास्ट डेट तो हालांकि इसकी चली गई है, दस जून इन्होंने रखी गई थी। तो इसमें क्या होता है, इसमें तीन सीटें हैं और अगर आपकी फैमिली की जो इनकम है, एनुअल इनकम वो आठ लाख से कम है तो आप टी एफ डब्ल्यू कैंडिडेट में आप अपना अपने टी एफ डब्ल्यू सीट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। टी एफ डब्ल्यू के लिए आपको यानी कि आपकी फैमिली इनकम, आपके पास में इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपकी फैमिली इनकम आठ लाख से कम है तो टी एफ डब्ल्यू के लिए आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इसमें जो है जो फीस होती है, इसमें जो फ़ीस होती है वो फ़ीस इनके लिए माफ़ होती है। फ़ीस यहाँ पे इनको निःशुल्क यहाँ पे फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे इनको कोर्स करवाया जाता है। तो ये टी एफ डब्ल्यू होती है, इसमें तीन सीटें होती हैं और मुझे लगता है ये डेट बढ़ा देंगे टी एफ डब्ल्यू की भी। अभी दस जून इन्होंने रखी गई थी, तो क्या पता हो सकता है ये डेट इसकी बढ़ा दें। अगर इनके पास दस जून तक कैंडिडेटों के नाम नहीं गए हों, यानी कि बहुत सा कम कैंडिडेट ने अपना अप्लाई किया हो, तो ये इसकी भी डेट बढ़ा देंगे, तो फिर इसमें आप आवेदन कर लेना, ठीक है। तो ये मैंने आपको प्रॉपर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे दी है बी फार्मा के लिए कि बी फार्मा में कैसे आपको एडमिशन लेना है, किस तरीके से अपना जो है आपको डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंस में जाना है, कैसे जाना है और कितने बजे जाना है, कौन सी डेट को जाना है। डॉक्यूमेंट्स में मैंने आपको बता दिए, लेटर एंट्री वालों के लिए भी मैंने बता दिया। टी एफ डब्ल्यू की फ़िलहाल डेट निकल चुकी है, अगर उस पर कोई अपडेट आएगा तो मैं बाद में आपको अपडेट करा दूंगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, कोई भी दिक्कत हो फिर भी आप आ, जो है मेरे ऑफिशियल जो इंस्टाग्राम पे उस पर मैसेज कर सकते हैं।